हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का बायो स्टडीज यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम 2025 के स्टूडेंट्स के लिए बैच शुरू करने वाले हैं और जिसका लेक्चर नंबर फर्स्ट आज होगा और चैप्टर का नाम है reproduction in lower and higher plants. ठीक है, यस। अब इस लेक्चर में जो पीछे आपको एक बुक दिख रहा है, ठीक है, ये बुक हम खुद बना रहे हैं आपके लिए, जिसमें क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी का पूरा कंटेंट एक आसान भाषा में विद इंटरेस्टिंग डायग्राम्स और एक अच्छा पॉइंट के साथ, क्योंकि अब आगे मैं पढ़ाऊंगा तो आपको समझेगा कि इसके अंदर क्या नेक्स्ट लेवल काम हो रहा है। ये बुक आपको जल्दी मिलेगा, बुक आपको Biostudy App पे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक है, ठीक है। अभी वो अनअवेलेबल है क्योंकि इसका काम चालू है, जैसे ही प्रिंटिंग हो जाएगा आपको मैं बता दूंगा। उसकी क्या, उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, ठीक है। हाँ सर, साथ ही साथ जो विनर बैच हमने लाई है ये पेड बैच है, लेकिन इसका पहला चैप्टर हम यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए as a demo lecture upload कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फिर चैप्टर फर्स्ट को, है कि नहीं। यस, चैप्टर फर्स्ट का जो नाम है वो है reproduction, reproduction in in lower and higher higher plants, ठीक है। यस सर, तो चैप्टर का नाम क्या है, reproduction in lower and higher plants. बाकी जो पेड बैच है वो भी ऐप पे ही होगा। चलो अब चैप्टर में शुरुआत में मुझे नहीं पता आपको कितना आता है कितना नहीं आता, कितना आपका बेसिक क्लियर है। अगर क्लास टेंथ में आपने अगर साइंस अच्छे से किया है तो आपका यहाँ पे ट्वेल्थ में अच्छे से आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब मुझे लगता है कि आपने इलेवंथ अच्छे से किया नहीं होगा, शायद से कुछ स्टूडेंट्स ने किया भी होगा। चलिए अब री, री मतलब रिपीट और प्रोडक्शन मतलब फॉर्मेशन। देखो बायोलॉजी में फिफ्टी परसेंट इंफॉर्मेशन उसके नाम में ही होती है। तो री मतलब क्या होता है, तो रिपीट, तो re means repeat and production जो होता है वो होता है फॉर्मेशन। तो जिस प्रोसेस में एक नया लाइफ बन रहा है उस प्रोसेस को बोलेंगे रिप्रोडक्शन। कितना सिंपल है। मुझे लगता है कि आज, आज के पहले आपने ये रिप्रोडक्शन ये ऐसा इस तरीके से नहीं देखा होगा। तो बायोलॉजी में हर एक चीज़ को थोड़ा वर्ड मतलब लगभग बहुत सारे फिनोमिनॉन जो है वो उसकी स्पेलिंग से, वो उसके वर्ड से ही पता चल जाते हैं, ठीक है। तो मेक श्योर वर्ड को थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। चलो क्लियर हो गया। अब सर रिप्रोडक्शन ना बहुत ज़रूरी प्रोसेस है। और इधर ना एक सर एक दूसरा वर्ड है, कौन सा, ये हायर और लोअर। हमने अब तक एक ही चीज़ पढ़ी है क्या, कि प्लांट्स होते हैं। अब ये हायर और लोअर प्लांट का ये झमेला क्या है सर, ये हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। डोंट वरी, मैं आपको बताता हूँ। देखो लोअर प्लांट्स हायर प्लांट्स, सबसे पहले तो होते हैं ऑर्गेनिजम्स। क्या होते हैं, ऑर्गेनिजम्स। चलिए मैं इधर थोड़ा इसको क्या करता हूँ, इरेज करता हूँ, आपको बताऊंगा क्या सारी चीज़ें होती है। देखो होते हैं ऑर्गेनिजम्स, तो मैंने यहाँ पे लिखा ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म में दो होते हैं, एक होता है प्लांट्स, क्या होता है प्लांट्स, और दूसरा होता है एनिमल्स।
चलो, ऑर्गेनिज्म में दो आएंगे, प्लांट्स एंड एनिमल्स। अब प्लांट्स में भी दो आएंगे, कौन से सर? एक लोअर प्लांट्स और सर दूसरा हायर प्लांट्स। यस, ये हमने लिख दिया। सिमिलरली एनिमल्स में भी वैसे ही लोअर और हायर। अब लोअर हायर मतलब क्या? जिसके अंदर डेवलपमेंट कम हो वो हो गए लोअर, जिसके अंदर डेवलपमेंट ज़्यादा हो वो हो गए हायर। अब प्लांट्स की अगर बात करें तो हायर प्लांट्स का अगर एग्जांपल हम बोले तो यहाँ पे मैंगो का, मैंगो का ट्री है, मैंगो क्योंकि उसके अंदर डेवलपमेंट ज़्यादा है तो वो मैंगो एग्जाम्पल हायर प्लांट्स का, ठीक है, हायर प्लांट्स का। लोअर प्लांट्स का है अलगी, तो ये हमने लिखा ऊपर अलगी, नीचे लिखा मैंगो, ठीक है। तो मैंगो और algae, mango is the example of higher plant because where development will takes place in order to get all the parts of the plant body, that is stem, leaves. एक हर एक अच्छा पार्ट हमें दिख जाता है मैंगो के अंदर, अलगी के अंदर नहीं दिखता। Algae it is a one type of plant, but उसके अंदर स्टेम नहीं दिखता, लीफ नहीं दिखता, उसके अंदर हमें रूट्स नहीं दिखते, क्योंकि वो लोअर प्लांट है। लोअर प्लांट के अंदर डेवलपमेंट कम होगा, हायर प्लांट के अंदर development will be maximum, development will be more. Okay, साथ ही साथ अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स के साथ भी वैसा ही है। लोअर एनिमल्स में आप यहाँ पे ले लो अमीबा, ठीक है, यस सर अमीबा। और जो हायर एनिमल्स है इसमें ले लो आप ह्यूमंस, तो ह्यूमंस में आप देख सकते हो डेवलपमेंट है, नर्वस सिस्टम है, बाकी सारे सिस्टम्स हमारे बॉडी के अंदर है, लेकिन अमीबा के अंदर नहीं है क्योंकि वो लोअर ऑर्गेनिज्म है। लोअर एनिमल बोलेंगे, नॉट ऑर्गेनिज्म, क्योंकि ऑर्गेनिज्म एक स्पेसिफिकली हम उसको एनिमल बोलेंगे। क्लियर? हाँ जी, मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा चैप्टर का नाम एंड व्हाट इज रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन मतलब the process of formation of life from pre existing life, ठीक है, प्री एग्जिस्टिंग, यहाँ पे क्या वर्ड लिख रहा हूं मैं, प्री एग्जिस्टिंग, ठीक है। और एक होता है न्यू लाइफ, क्या होता है, न्यू लाइफ। अब प्री एग्जिस्टिंग मतलब जो पहले अस्तित्व में थी उससे एक नई लाइफ बनना। अब जैसे हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे पेरेंट्स से हम बने हैं, क्लियर। तो हमारे पेरेंट्स क्या हुआ, प्री एग्जिस्टिंग लाइफ, और हम न्यू लाइफ, ठीक है। उसी तरीके से प्लांट्स में भी कंसिडर कर लो या फिर एनिमल्स में भी, कौन से भी एनिमल में आप पकड़ लो, पेरेंट्स होते हैं, प्री एग्जिस्टिंग लाइफ होती है, उससे एक न्यू लाइफ बनती है, उसे रिप्रोडक्शन कहा जाता है। ये प्रोसेस बहुत इसेंशियल प्रोसेस है, इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि लाइफ को कंटिन्यू रखना है, continuation of species, continuation of species. क्योंकि क्या है, अब सपोज करते हैं हमारे ह्यूमन बींग्स के अंदर एक प्रॉपर्टी है, वो है रिप्रोडक्शन की, एक प्रोसेस होती है जिसे हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। अब ये रिप्रोडक्शन अगर हुआ नहीं तो क्या होगा, हमारी जनरेशन बनी है लेकिन हमारी बाद की जनरेशन बनी बनेगी नहीं और हम बूढ़े होके मर जाएंगे। मतलब इस अर्थ के ऊपर हमारा जो स्पेसीज है उसका एग्जिस्टेंस क्या हो जाएगा, खत्म। Clear? Yes sir. So that's why reproduction is very important process that will help for species to be continue, okay, to be continue, आगे बढ़ते रहने के लिए वो हेल्प करता है। अब ये जो होता है वो जनरली दो इसके अंदर डिवाइड है रिप्रोडक्शन, एक है असेक्सुअल, दूसरा है सेक्सुअल। अब असेक्सुअल जिसके अंदर गैमेट्स इन्वॉल्व होते हैं, क्या होते हैं इन्वॉल्व? गैमेट्स, ठीक है। तो गैमेट्स जिस प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व होते हैं रिप्रोडक्शन के, उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला जाता है, ठीक है। अब इधर गैमेट्स नॉट इन्वॉल्व, ठीक है, ऊपर में नहीं होंगे, ठीक है, नीचे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट्स इन्वॉल्व होंगे, ठीक है ना। हाँ सर, गैमेट्स इन्वॉल्व। चलो इसको थोड़ा सा एक साइन से ही लिख लेते हैं ना, है ना। हाँ सर, चलो इधर मैंने लिख दिया गैमेट्स इज नॉट इन्वॉल्व, ठीक है, यस सर। तो असेक्सुअल, असेक्सुअल मतलब अ मतलब एब्सेंट बोलेंगे, सेक्सुअल मतलब गैमेट, जिसके अंदर गैमेट इन्वॉल्व नहीं है। तो आज के इस lecture 1 में अब हम देखेंगे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। सबसे पहले हमने चैप्टर का नाम देखा, देन दो कैटेगरी के अंदर रिप्रोडक्शन डिवाइड होता है, एसेक्सुअल या फिर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब इस असेक्सुअल रिप्रोडक्शन को थोड़ा अच्छे से समझते हैं, ठीक है ना। यस सर, ये सारे जो नोट्स हैं ये एक बेहतरीन नोट्स है और अच्छे से हमने खुद मिलकर ये सारे नोट्स बनाए हैं। ये बुक आपको मिलेगा जैसे प्रिंट हो जाएगा और इससे ही हम पढ़ा रहे हैं, क्योंकि क्या इससे पढ़ाएँगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएँगी और जब इसका बुक आएगा जहाँ से आप उसको रिवाइज करेंगे तो मुझे लगता है और अच्छे से आप उस फिनोमिनन को समझ पाएँगे, ठीक है। फास्ट लर्निंग आपका होगा। सो बायोलॉजी के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन ये बुक होने वाला है और बायोस्टडी का चैनल। चलिए, asexual reproduction does not involve fusion of compatible gamete. Compatible मतलब कंफर्टेबल या फिर जो एक दूसरे को मदद करते हो, कंपेटेबल, ठीक है ना। यस सर। सो किसी भी स्पेसीज, अब, अब ह्यूमंस की स्पेसीज है तो ह्यूमंस का मेल गैमेट अगर किसी अदर स्पेसीज के फीमेल गैमेट के साथ फ्यूज होगा क्या? नहीं, because they will not be compatible with each other. So compatible gamete का फ्यूजन होना तय होता है किसके अंदर? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर। दूसरा, it is the process of resulting in the production of genetically identical progeny. जो प्रोजेनी यहाँ पे तैयार होती है वो होती है जेनेटिकली आइडेंटिकल, मतलब जो अपने पेरेंट्स से एग्जैक्ट डिक्टो डी सिमिलर होती है। जैसे फॉर एग्जांपल, अब अभी हमारे पास कोई अगर प्लांट है तो उस प्लांट से एक नया प्लांट बन रहा है, लेकिन वो सिमिलर होगा, है कि नहीं। जैसे कि रोज का प्लांट है, रोज जो होता है तो वो गुलाब, उसके अंदर अगर हम उसकी ब्रांच काट दे, उसको जमीन के अंदर लगा दे तो नया प्लांट बन रहा है, लेकिन नया प्लांट पुराने प्लांट के साथ एग्जैक्ट सिमिलर है। दैट मीन्स इधर जेनेटिकली आइडेंटिकल पेरेंट्स होते हैं, क्योंकि एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है इसके अंदर, सिंगल पेरेंट, क्योंकि रोज के दो प्लांट थे क्या? नहीं, एक ही प्लांट था, उससे हमने ब्रांच ली थी। जैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, हालाँकि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में only one parents is involve. जैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ह्यूमन बींग्स का एग्जाम्पल पकड़ लेते हैं, मदर और फादर दोनों इन्वॉल्व है रिप्रोडक्शन के अंदर, जैसे हम बने, सो हमारे अंदर हुआ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन।
in which two parents are involve, और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में only one parent will involve. Understand? Yes. Next, ये जो पेरेंट्स यहाँ पे होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, उधर जो नए ऑफस्प्रिंग्स बनते हैं, नई जनरेशन जिसे हम प्रोजेनी भी कहते हैं, तो वो मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली सिमिलर होगा। मॉर्फोलॉजिकली मतलब होता है एक्सटर्नली, एक्सटर्नली बाहर से दिखने के लिए सिमिलर। गुलाब का प्लांट पहला और दूसरा दोनों भी एक्सटर्नली सिमिलर थे। और जेनेटिकली मतलब अंदर से, जेनेटिकली मतलब अंदर से, मतलब जीन्स, उनके अंदर जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशंस, जीन्स क्या होता है, डीएनए का एक पर्टिकुलर सेगमेंट होता है। डीएनए हमारे बॉडी के अंदर होता है, आपको पता है। डीएनए पैक होके उसकी क्रोमोसोम बनती है। स्टूडेंट्स बहुत कंफ्यूज है, क्रोमोसोम क्या, डीएनए क्या, जीन क्या। डोंट वरी, क्रोमोसोम को खोलेंगे तो उससे डीएनए निकलेगा। डीएनए के छोटे छोटे टुकड़े अगर हमने बनाए तो उस छोटे छोटे सेगमेंट को, टुकड़े को हम बोलेंगे जीन। क्लियर? हाँ सर। और जो जीन होता है उसको भी अगर हम तोड़ेंगे तो उसके अंदर एक न्यूक्लियोटाइड नाम का मॉलिक्यूल निकलेगा जिससे जीन्स बनता है। तो इस तरीके से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट पे जो ऑर्गेनिज्म असेक्सुअली रिप्रोड्यूस होते हैं या फिर इसके अंदर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तीन चीजें याद रखनी है। यहाँ पे क्या होता है, फ्यूजन नहीं इन्वॉल्व है, गैमेट फ्यूज नहीं होते। दूसरा, यहाँ पे आइडेंटिकल प्रोजेनी होती है पेरेंट्स से। और तीसरा, जो आइडेंटिकल प्रोजेनी होती है जो मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली दोनों तरफ से सिमिलर है उसे हम क्लोन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोन्स। जैसे हम हमारे मोबाइल के अंदर व्हाट्सएप का क्लोन बना सकते हैं, दैट मीन्स व्हाट्सएप के तरह ही दिखेगा, व्हाट्सएप के तरह ही काम करेगा, दोनों भी internally externally, means morphologically and genetically. Yes sir. अब हमारे चैप्टर के अंदर हमें अलग अलग मेथड्स दिए गए हैं। जैसे अगर आप रिप्रोडक्शन की बात करें तो ये तो प्रोसेस समझ में आ गया आपको, जो एनिमल के अंदर भी होता है, प्लांट के अंदर भी होता है। अब इसके अंदर अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वो एकदम क्लियर है सर, इसके अंदर गैमेट्स आएंगे, फ्यूज होंगे, जिससे एक नया प्लांट या फिर नया एनिमल बनेगा। लेकिन असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट नहीं फ्यूज होते, गैमेट नहीं बनते, तो फिर वहां पे क्या होता है? ये तो बड़ा सवाल है, कैसे समझेंगे? तो देखो सिंपल चीज़ है, इधर गैमेट इन्वॉल्व नहीं है, इधर एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है, इधर जो ऑफस्प्रिंग बनेंगे वो सिमिलर है, यहाँ तक हमारा पिक्चर क्लियर है। अब इधर हमें इस बुक के अंदर, हमारे क्लास ट्वेल्व बोर्ड के सिलेबस के अंदर हमें तीन मेथड दिए गए हैं। तो उससे पहला, उसके अंदर का पहला मेथड समझते हैं, that is the fragmentation, okay, which is the first method of asexual reproduction. तो फ्रैगमेंटेशन सिंपल चीज है, मैंने शुरुआत में ही आपको बताया fifty percent information is in the name of that particular phenomenon. तो यहाँ पे है फ्रैगमेंटेशन, तो फ्रैगमेंट्स पढ़ना, क्या पढ़ना? फ्रैगमेंट्स। तो पेरेंट बॉडी क्या होती है, फ्रैगमेंट में डिवाइड हो जाती है और हर एक फ्रैगमेंट एक नया ऑफस्प्रिंग बनाता है, नया जनरेशन बनाता है। जैसे कि ये ये आप देख सकते हो। अब ये स्पायरोगैरा अलगी, ये जो है एग्जाम्पल है, डायग्राम जो है वो हाइड्रा की डायग्राम है। हाइड्रा के अंदर भी फ्रेगमेंटेशन होता है, स्पायरोगैरा के अंदर भी फ्रेगमेंटेशन होता है। अब इधर अगर हम इसकी बात करें, किसकी, फ्रेगमेंटेशन के अंदर, अब हाइड्रा यहाँ पे हमने लिया है एग्जाम्पल स्पायरोगैरा। स्पायरोगैरा एक अलगी है जो फिलामेंटस होती है। तो क्लियरली चीज़ें आप देख सकते हो, a multicellular organism can break into the fragment due to one और अदर रीजंस। फ्रेगमेंटेशन होने के रीजंस हो सकते हैं, जैसे एनवायरमेंटल कंडीशन है, सारी चीज़ें हैं। सो ये फ्रैगमेंट्स एक नया इंडिविजुअल बनाएगा बाद में ग्रो होके, है कि नहीं? यस सर, सिंपल आप देख सकते हो यहाँ पे बीच में से फ्रैगमेंट हो गया, तो ये ये फ्रैगमेंट, ये दूसरा फ्रैगमेंट, और ये दोनों ने एक ये वाला और ये दूसरा, तो दो हाइड्रा बना दिए। तो दो हाइड्रा बने एक से, मतलब रिप्रोडक्शन हुआ। But here gametes will not involve, gamete involve नहीं है, इसलिए ये फ्रैगमेंटेशन, ये टाइप किसका है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। चलिए दूसरा समझते हैं। दूसरा है बडिंग। अब इसमें एक एक मार्क के लिए आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप तो एक आपको फ्रैगमेंटेशन का एक्सप्लेन करना है, उसकी डायग्राम निकालनी है, एग्जाम्पल बताना है, बात करता हूँ। बडिंग के अंदर आप देखो, सो ये मोस्ट कॉमन मेथड है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, सबसे कॉमन मेथड, ठीक है। इसका एग्जाम्पल याद रखना है, यहाँ पे प्रोटोसिफॉन एंड ईस्ट, और ये फेवरेबल कंडीशन में होता है, जब कंडीशन अच्छी हो, मतलब एनवायरनमेंट अच्छा हो, वाटर अच्छा हो, टेम्परेचर नॉर्मल हो, सारी चीज़ें अगर अनुकूल हो उस प्लांट बॉडी या फिर एनिमल बॉडी के साथ, तो वो होगा। क्या होगा? बडिंग। तो बडिंग मतलब सिंपल में एक बड तैयार होगा। बड मतलब आउटग्रोथ, क्या बोलेंगे उसको? आउटग्रोथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं आउटग्रोथ। तो ये जो पेरेंट, ये जो पेरेंट बॉडी है, ये मदर, मदर सेल या फिर पेरेंट सेल, उसके ऊपर एक छोटा सा आउटग्रोथ आ रहा है, आपको दिख रहा है? यस और नो? यस सर, ये छोटा सा जो आउटग्रोथ दिख रहा है वो होता है बडिंग। आउटग्रोथ, बाहर साइड में एक छोटी सी ग्रोथ होती है, धीरे धीरे ग्रोथ बड़ी होती है और वो बाद में पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाती है और एक नया एनिमल बनाती है, तो वो हो गया बडिंग, ठीक है। एग्जाम्पल इसका क्या है? ईस्ट। नेक्स्ट में तीसरा, ठीक है, तीसरा आपको जो मेथड दिया गया है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, वो कौन सा है? तो वो आप देख सकते हो यहाँ पे, वो है स्पोर फॉर्मेशन। क्या है? Spore formation. So it is the process by which certain bacteria, fungi, algae ये स्पोर्स बनाते हैं। स्पोर्स याद रखना है आपको, ये अनफेवरेबल कंडीशन में तैयार होते हैं। हालांकि जो बडिंग है मतलब बड है, वो फेवरेबल कंडीशन में तैयार होता है। क्लियर? यस सर। तो बडिंग होता है फेवरेबल कंडीशन में, स्पोर फॉर्मेशन होता है अनफेवरेबल कंडीशन, जहाँ पे वाटर नहीं होगा या फिर टेम्परेचर बहुत हाई होगा, तो देख सकते हो आप कंडीशन कैसे होगी, अनफेवरेबल, ठीक है। यस सर। जैसे कि यहाँ पे ना, ये आप देख सकते हो, ये पेरेंट की बॉडी होती है, जैसे कि ये क्लाइमोडोमोनास का एग्जाम्पल है, तो क्लाइमोडोमोनास की ये बॉडी है। तो जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन आएगा, क्या आएगा? अनफेवरेबल कंडीशन, इसके अंदर आप देख सकते हो स्पोर आए, ये स्पोर्स है, क्या है ये स्पोर, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। तो ये जो स्पोर्स है इससे क्या हुआ, इसका आउटर बॉडी क्या हुआ, डिटैच, तो ये डिटैच हो गया आउटर बॉडी ऐसे, और ये स्पोर्स बाहर गिर गए, और हर एक स्पोर ने क्या किया, एक न्यू क्लाइमेडोमोनास बनाया, नया क्लाइमेडोमोनास। मीन्स क्या हुआ, रिप्रोडक्शन, बट इसके अंदर गैमेट इन्वॉल्व है क्या, नहीं। तो ये चीज़ है आपका तीसरा मेथड ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की ये तीनों ही मेथड है क्या, बस इतनी है? नहीं, और बहुत सारे मेथड है। जैसे कि आप देख सकते हो बाइनरी फिजन है, दो पार्ट में प्लांट बॉडी डिवाइड होता है, नए एनिमल बनाते हैं, प्लांट बनाते हैं। Chlorella, diatoms, Chlamydomonas is the example of binary fission, is the examples of organisms in which binary fission will take place. So binary fission is the type of asexual reproduction. उसके बाद है कोनिडिया फॉर्मेशन, जहाँ पे ऐसा वन बाय वन ऐसे स्ट्रेट लाइन में सेल्स तैयार होंगे। गेमुल फॉर्मेशन, जिसे हम गेमा फॉर्मेशन भी कहते हैं, जो इंटरनल बड है, बडिंग के opposite bud outer, outer growth होती ना, तो ये गेम्यूल में इंटरनल बड तैयार होता है बॉडी के अंदर है, तो वो आपका गेमा फॉर्मेशन, जो Marchantia is the example of that. Clear? तो ये चीज़ आपको क्या करनी है, याद रखनी है। तो ये अदर मेथड्स है, ठीक है ना। हाँ सर, तो यहाँ तक आपको एक चीज़ समझ में आ गई, वो है व्हाट इज रिप्रोडक्शन, और रिप्रोडक्शन में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसमें तीन मेथड है, fragmentation, budding and spore formation. Fragmentation, budding and spore formation. Clear? हाँ सर। अब ये अपना जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में उसमें एक मेथड आपको दिया गया है, वो है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। अब इसको हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी कहते हैं, ठीक है, यस सर। अब इस वेजिटेटिव प्रोपेगेशन या फिर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में एक वर्ड आपको हमेशा याद रखना है, जो कभी नहीं भूलना है आपको, वो है वेजिटेटिव पार्ट्स। तो ऐसा रिप्रोडक्शन जो वेजिटेटिव पार्ट्स से होता है उसे हम बोलेंगे वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। और जो वेजिटेटिव पार्ट्स है वो किसके पास होते हैं, वो होते हैं प्लांट के पास। ऑलवेज याद रखना है कि vegetative propagation only takes place in the plant body. Plant body के अंदर ही ये हो सकता है, क्योंकि प्लांट बॉडी के पास वेजिटेटिव पार्ट्स है। सो वेजिटेटिव पार्ट्स कौन से है sir? Root, stem, leaves. So vegetative propagation is a form of asexual reproduction in plants, okay, in plants only, where the new plants are produced by the vegetative parts. तो ये स्टेम, रूट, लीव्स, ये क्या है आपके वेजिटेटिव पार्ट्स है, किसके? प्लांट्स के। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या फिर प्रोपेगेशन किसके अंदर होगा? ओनली प्लांट बॉडी के अंदर। नेक्स्ट में अब ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है इसका पहला नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, दूसरा आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। ठीक है, नेचुरल और आर्टिफिशियल ये दो प्रोसेस के अंदर ये वेजिटेटिव प्रोपेगेशन डिवाइड हुआ है। क्योंकि मुझे आप बताइए, अब सपोज आप जंगल में हो <laughs> या फिर पहले कंडीशन देखते हैं, जंगल के अंदर तेजी तेजी से हवा चली, तो उसमें क्या हुआ कि प्लांट के जो ब्रांचेस है वो टूट के नीचे ज़मीन में गिर गए। नीचे ज़मीन में गिरने के बाद वो सॉइल में गिर गए, सॉइल जो थी उसमें मॉइस्चर था तो उसने नया प्लांट बना दिया। तो ये जो सारी प्रोसेस हुई ये नेचुरल हुई। लेकिन एक स्टेम के पार्ट से, मतलब स्टेम से, प्लांट के पार्ट से, स्टेम से नया प्लांट बना, तो वेजिटेटिव पार्ट से नया प्लांट बना, मतलब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन हुआ, रिप्रोडक्शन हुआ। लेकिन ये नेचुरली हुआ, हमने कुछ उधर किया क्या? नहीं। लेकिन हम जंगल में जा रहे हैं, हम किसी प्लांट की ब्रांच काट रहे हैं, उसके बाद उसको ज़मीन में लगा रहे हैं। जैसे कि रोज़ हमारे, आपको पता है, आ, हमारे घर के अंदर जो हमारी मदर होती है वो क्या करती है, प्लांट्स को काटती है और उससे एक नया प्लांट बनाती है। तो वो, वो हमने खुद किया, तो वो हो गया artificial vegetative propagation, artificial vegetative reproduction. तो इसलिए वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के दो टाइप है, आर्टिफिशियल, नेचुरल। आर्टिफिशियल में ह्यूमन इंटरफेरेंस होगा, नेचुरल मेथड में ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं होगा। क्लियर? हाँ सर। अब नेचुरल में रूट से होता है, लीफ से होता है, स्टेम से होता है। ये तीन चीज़ें आप देखो, रूट, लीफ एंड स्टेम। उसके एग्जाम्पल है जिसके अंदर नेचुरली होता है, जैसे स्वीट पोटैटो, जिसमें क्या होता है, रूट से नया प्लांट बनाया जाता है। उसके कोई सीड मिलते हैं क्या? नहीं सर, सीड नहीं मिलते। एस्पेरेगस के सीड नहीं मिलते, डहलिया के सीड नहीं मिलते, तो वहाँ पे जो रूट है उसका इस्तेमाल करके हम नया प्लांट बनाते हैं, जो नेचुरली भी हो सकता है, कोई उसमें ह्यूमन का इंटरफेरेंस नहीं चाहिए, है कि नहीं? हाँ सर, तो ये चीज़ क्लियर याद रखनी है आपको अच्छे तरीके से। लीफ, लीफ का इस्तेमाल करके नया प्लांट बनाएंगे तो वो ब्रायो, ब्रायोफाइलम, कोलेंचो, बिगोनिया, ये आपके एग्जाम्पल्स हैं जो आपको MHT-CET exam में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यस सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये हुए वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के नेचुरल टाइप। अब हम देखते हैं आर्टिफिशियल टाइप, जो हमने खुद करे हैं, जो हम खुद कर सकते हैं। ठीक है, yes sir. So it involve human intervention. So human intervention इसके अंदर होगा, मतलब ह्यूमंस अपना मदद उसके अंदर करेगा। तो इसके अंदर तीन है, एक है कटिंग, पहला कौन सा है? कटिंग। चलिए देखते हैं। पहला है कटिंग। कटिंग में सिंपल कि हमने क्या किया, प्लांट की बॉडी है उसको कट किया, उसको सॉइल में लगा दिया, तो हमने वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन किया, बट ये हमने किया इसलिए ये आर्टिफिशियल मेथड है। इसके अंदर हम कर सकते हैं, यहाँ पे याद रखिए, stem cutting, leaf cutting, root cutting. Only stem is use for the vegetative propagation नहीं, हम लीफ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, रूट का भी। ये पर्टिकुलर प्लांट्स के अंदर वो कैपेसिटीज होती है। जैसे स्टेम में रोज़ है, बुगनवेलिया है, रोज़ ये बहुत कॉमन एग्जाम्पल है हमारे, आपको पता है मदर जो होती है वही काम करती है, है ना। एक, एक वैरायटी से बहुत सारे वैरायटी बनाना, या फिर हमारे पड़ोस से कुछ प्लांट के पौधों को तो काट के घर लेके आना, तो ये सारी चीज़ें। लीफ कटिंग के अंदर आपका सनस्वेरिया इज द एग्जाम्पल, और रूट कटिंग के अंदर ब्लैकबेरी। अब आप डायग्राम देख सकते हो। अब अगर एक मार्क के लिए ये एग्जाम में आया तो कटिंग क्या होता है, चीज़ें एक्सप्लेन करिए, उसके टाइप्स, उसके डायग्राम। यहाँ पे देखो, ये है आपके main body, okay, this is the parent body. तो इसको हमने पीछे से कट दिया, तो ये हो गया हमारा बी वाला पार्ट, ये ए। तो ये जो बी वाला प्लांट है इसको हमने क्या किया, लगा दिया, तो नया प्लांट बन गया। बट मेथड है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और उसमें भी आर्टिफिशियल, ठीक है, आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। नेक्स्ट में देखो, नेक्स्ट में दूसरा है आपके पास ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग बहुत इंटरेस्टिंग है, ये चीज याद रखना है। ग्राफ्टिंग, क्या है? चलो ग्राफ्टिंग। अब ग्राफ्टिंग के अंदर दो प्लांट को एक प्लांट बनाया जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हो क्या है। So here the two plant are joined in such way that they grow as a one plant. दो प्लांट को जोड़ के एक प्लांट बनाना। So in this method stem जो रहेगा उसमें दो चीज है, एक है सायोन और दूसरा है स्टॉक। क्या है? सायोन, ठीक है, वन मिनट, ये है सायोन, दूसरा है स्टॉक। दोनों चीजों को हम अच्छे से समझते हैं, ठीक है ना। यस, चलिए यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा डायग्राम के हिसाब से समझाता हूँ। यस, देखो हमारे पास दो प्लांट है, एक ये वाला प्लांट, दूसरा है अपने पास ये वाला प्लांट। अब ये दोनों प्लांट के अंदर हम दोनों को एक एक ब्रांचेस लेंगे उसकी और उससे एक नया प्लांट बनाएंगे। जैसे कि ये हो गया इधर से ऐसा प्लांट और ये दोनों वैरायटी के, मतलब वो क्या होगा हमारे पास प्लांट मिलेगा, है कि नहीं। यस सर, उसी प्रकार से याद रखिए जो प्लांट का पार्ट जमीन के अंदर है उसे बोला जाता है स्टॉक। क्या बोला जाता है? स्टॉक, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो। चलो इसको थोड़ा मैंने जूम किया, ये देखो ये है स्टॉक, क्योंकि ये रूटेड है। क्या है? रूटेड, क्योंकि इसके रूट क्या है? जमीन के अंदर है। सो रूटेड पार्ट को, प्लांट के पार्ट को हम स्टॉक कहते हैं। सो इसको बोलेंगे रूटेड प्लांट, उसको बोलेंगे स्टॉक। और दूसरा होता है सायोन। सायोन जो होता है वो फॉरेन बॉडी है। क्या है? फॉरेन बॉडी, तो बाहर से आया हुआ ये प्लांट का पार्ट है। ये दोनों को हमने क्या किया, जोड़ दिया है, एज अ वन प्लांट उसको बना दिया है। ये चीज याद रखनी है। तो ग्राफ्टिंग के अंदर दो चीजें बहुत कॉमन है, एक सायोन एक स्टॉक, और वो होती ही होते हैं। स्टॉक ऐसा प्लांट का पार्ट है जो जमीन के अंदर है, क्योंकि एक जमीन के अंदर होगा प्लांट और दूसरा उसके ऊपर काट के लगा देंगे हम, क्योंकि जमीन के अंदर तो कोई ना कोई तो होना ही चाहिए ना, क्योंकि ये जो अपना सायोन है, सायोन इसको नरिशमेंट कहाँ से मिलता है सायोन को, तो ये स्टॉक से, क्योंकि स्टॉक जमीन के अंदर है उसके रूट, तो वहां से वो वाटर मिनरल फूड को लेगा, ठीक है, क्लियर। ये चीज़ क्या करनी है, याद रखनी है। ये होता है आपका ग्राफ्टिंग। अब इसके अंदर बड ग्राफ्टिंग भी होता है, जिससे हम छोटा सा बड जो है वो एक प्लांट से उठा के दूसरे प्लांट में लगा सकते हैं। बड ग्राफ्टिंग के एग्जाम्पल है एप्पल, पियर और रोज। चलिए तीसरा है, तीसरा आपको अगर हम देखेंगे यहाँ पे तीसरा क्या है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, ठीक है। तीसरा पार्ट वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का वो है टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर में सिंपल है, टिश्यू मतलब है आपका part of plant, group of cell, group of cell, ठीक है, बहुत सारे सेल का ग्रुप मतलब होता है टिश्यू। बट ऐसे सेल का ग्रुप जिनका फंक्शन एंड ओरिजिन सिमिलर है, ओरिजिन सिमिलर है बनने का और जिनका फंक्शन भी सिमिलर है, उसे बोलेंगे टिश्यू। और ये टेक्निक के अंदर देखो छोटा सा एक्सप्लांट लिया जाता है, जैसे सपोज कर लेते हैं ये प्लांट है, इसका छोटा सा एक प्लांट पार्ट लिया जाएगा, उसे बोलेंगे हम एक्सप्लांट। क्या बोलेंगे? एक्सप्लांट। और ये जो एक्सप्लांट है उसको लेके, उसको लैब में लेके जाके उसको नरिशमेंट देके वहाँ पे छोटे छोटे प्लांट बनेंगे और ये प्लांटलेट बनेंगे। तो हमने क्या किया, तो प्लांट के एक छोटे से पार्ट से, टिश्यू से प्लांट बना दिया, इसलिए tissue culture, tissue culture, culture किया मतलब उसको हमने बढ़ाया, ग्रो किया लैब के अंदर, ठीक है। तो यह है आपका मेथड। कौन सा मेथड है? तो यह है आपका सर आर्टिफिशियल मेथड, तो आर्टिफिशियल मेथड में कितने हैं, तीन हैं। आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन या फिर रिप्रोडक्शन में तीन मेथड है, कटिंग, ग्राफ्टिंग, टिश्यू कल्चर। और जो आपका असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है उसमें हमने देखा fragmentation, budding and spore formation. तो ये चीजें हमने देखी आपका part number first, chapter number first के अंदर। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये आपका डेमो लेक्चर है विनर बैच का। ऐसे लेक्चर्स, ऐसे सारे चैप्टर्स को अगर आप अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो अब भी बायो स्टडी आपको डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे विनर बैच को परचेस कर लीजिए, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और नेक्स्ट पार्ट के लिए रेडी हो जाइए। जल्दी ही नेक्स्ट पार्ट आपको मिल जाएगा।